तो लो जी पहली राइड हमारी शांती कुछ वले फ्लाइवर पे तो यहां तो गूड मॉर्णिंग वेलकम बैक टो चलन वन्स अगें सुबह सुबह का टाइम है वाई उमीद थी मुझे की शायद अभी तक तो चलू हो चुक वावा फ्लाइवर लेकिन अभी भी स्टेटस इ एक राउंड मार लेते हैं इसका यहने की डही डही पाच किलो मेटर इस फ्लाइवर के ऊपर से आ सकता हूं पर भी जा नहीं सकता है क्योंकि जाने के टाइम का भी देखो रास्ता बंद के आवा है यहां पर देखो हुआ हुआ है बढ़ वहां से गाड़ियां उपर से नीचे आ रही हैं तो नीचे जड़ूर आ सकते हैं वहां से हम अच्छ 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 तो मैं काम करूंगा अब क्योंकि सर्विस लें उद्र की तो फ्री हो चुकी है तो यहीं से मैं नीचे करके ना उदर चला जाता हूं क्योंकि आगे से हो सकते हैं फिर बहुत लंबा चक्कर काट काना पड़े मेरे को तो दो वाई सब्सक्राइब और टो फैस तो लो जी पहली राइड मारी शान्ती कुंछ वाले फ्लाइब पर तो यहां से शुरू हो रहा है शांती कुंछ के बिलकुल सामने से यह शांती कुंछ का गेंट नंबर टूभाए जिसकी एक साइड चालू हो चुकी है अब दूस जो भी कुछ है आपको कम से कम इस वीडियो में यह अपडेट मिल जाएगा कि एक लेफ्ट साइट कैसे होने वाली है इसकी पहले जो ट्राफिक बिल्कुल नीचे से निक्रा करता था अभी वह इसके ओपर से जाएगा पूरा का पूरा यह सब्सक्राइब को क्रॉस करोगे उसके बाद सीधा इस फ्लाइवर के ओपर आ जाओगे इन फेक्ट यह दोनों फ्लाइवर समझोगी कनेक्टीड ही है तो एक बार आप मौती चुर वाले फ्लाइवर पर चड़े तो सीधा आप भूकत वाला पर आकी उत्रोंगे तो नीचे ज जो स्पीड लिमीट है वो शायद इस पे 60 किलोमेटर पर आर की है हाँ वो आगे बोर्ड लगा भी तो उत्रह भी चलते हैं ज्यादा स्पीटिंग करने की खेर में को आज़त भी नहीं है सिक्स्टी किलोमेटर पर आर की स्पीड है भाई अब यहां से फ्लाइवर थोड़ा सा डिसाइंड होता है और उसके बाद फिर आगे असे पूरा चालू होने में यह लोजी फिर से थोड़ा डिसेंड यह तो जूला जुला रहा है यहां पर फिर से थोड़ा सम नीचे की तरफ जा रहे हैं और फिर से थोड़ा वह उपर जा रहा है और फिर आगे फिर से नीचे जा रहा है वह रोलर कॉस्टर राइड हो रही है इसके उपर तो मतलब इसके उपर ना आप अगर ज्यादा स्पीडिंग करोगे तो वह थोड़ा सा रिस्की हो जाएगा क्योंकि कभी वह नीचे जा रहा है कभी उपर जा रहा है तो साट की स्पीड जो लिमिटिट लिखी है इसमें उसी पर चलना वही सेफ रहेगा इसके उपर उदर से अभी भी चालू क्यों नहीं कि उसका कुछ करण नहीं बता कल एक बने अपडेट देखा था एक लोकल निवस चैनल का तो उसमें था कि कुछ साइनेजिस वेगर अभी इनकंप्लीट है तो उसको लगा कि एक दो दिन में चालू हो जाएगा एनिवेस कम से कम इसकी ए हर्की पोडी बिलकुल यहां से आप मुश्किल से दो मिनिट के नदर पहुंच जाओगे और वह सामने हमारा आप देख रहे हो वहां से भी बंद किया हुआ है इसको मुझे फूरा आगे से घूम के वापस आना पड़ेगा क्योंकि बीच में डिवाइडर कहीं पर खोला वा नहीं है तो अगर आप देहरा दून रिशी के से आ रहे हो ना तो अब इस फ्लाइओवर के बाद अप सीधे आ जाओगे हर्की पोडी के पास वहां पर आपको रहा हूं क्योंकि मुझे आगे से यू टन मारना है अदरवाइस अगया यू टन और यहां से वापस यू टन लेते हैं कि कल वाला जो मैंने अपडेट डाला था उसमें लोगों मीद रही होगे कि अब यह पूरा अप्डेट आएगा पूरा फ्लाइओवर जो है वो कैसा बना है वो कवर होगा इसके अंदर बट मैंने बहुत वेट किया लेकिन वह चालू हुआ ही तो इसलिए जो मुझे दिख मतलब क्या है बाकी रोट जैसी है वैसा ही है तो इसलिए मैं चोटी-चोटी चीज़ भी अपडेट में डाल रहा हूं अब एक अपडेट जो हमारा आएगा नो फाइनल वहीं से आएगा यहां से शुरू करेंगे पूरा वहां तक जाएंगे फिर उसके बाद वापास आए करेंगे और वह उसमें कवर होगा जब दुबारा वाएगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दो चैनल को और लाइक की संख्या बढ़ाते जाओ बढ़ाते जाओ मतलब तार्गेट अचीव कराते जाओ अभी रिसेंटी जब दुबारा से हाईवे के वीडियो बनाने उसे से सैटिसफाइड रही है इस मैंने भी फिल किया कि पिछले दो साल के अंदर यानि कि जब मैंने 2021 के टाइम तक मैं जो कवर किया था उस समय ड्रॉन वेगर इतना नहीं था इस कंस्ट्रॉक्शन फिल्ड को कवर करने के लिए बट अभी रिसेंट्ली क्योंकि बहुत न के लिए सपोर्ट करो चैनल को ताकि जल्दी जल्दी जो जो चीज चाहा रहे होने इस चैनल पर वो सब भी आए थैंक्स फॉर वोचिंग इस वीडियो तिल नेक्स वीडियो टेक्या गुडबाई